नमस्कार, मैं हूं दिव्या, Bihari news में आपका स्वागत है। आज है 11 फरवरी, दिन रविवार। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। Darbhanga AIIMS के लिए 1264 करोड़ की मिली राशि। Bihar में हजारों प्रधानाध्यापकों की होगी बहाली। Bihar में आने वाले 2 दिनों में वज्रपात और मेघगर्जन की संभावना। Bihar के सरकारी भवनों में लगे सोलर पैनल से 1000 मेगावाट बिजली उत्पादन का है लक्ष्य। Bihar के Ryan Mohammad बने under 13 open national chess champion. Lok Sabha चुनाव 2024 से पहले अमित शाह ने पूरे देश में CAA लागू करने का किया ऐलान। MS Dhoni बोले, खिलाड़ियों का सम्मान हासिल करना नेतृत्व का हिस्सा। चलिए अब बढ़ते हैं Bihar के अब तक के 25 बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। ISRO ने 224 पदों पर निकाली भर्ती। Engineering, technical assistant, library assistant और अन्य कई पदों पर भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन यानी ISRO द्वारा कुल 224 पदों पर भर्ती निकाली गई है। इस भर्ती के लिए आवेदन करने की अंतिम तारीख 1 मार्च 2024 है। इच्छुक उम्मीदवार इसके आधिकारिक वेबसाइट www.isro.gov.in पर जाकर ऑनलाइन तरीके से आवेदन कर सकते हैं। इस भर्ती में अलग अलग पदों के लिए अलग अलग शैक्षणिक योग्यताएं, पात्रताएं और आवेदन शुल्क निर्धारित किए गए हैं। इसलिए इस भर्ती से संबंधित अधिक जानकारी के लिए आप इसके नोटिफिकेशन को देख सकते हैं। Bihar के सरकारी भवनों में लगे सोलर पैनल से 1000 मेगावाट बिजली उत्पादन का है लक्ष्य। अगले 5 सालों में बिजली के क्षेत्र में राज्य सरकार की योजनाओं से लोगों को ऊर्जा विभाग के प्रधान सचिव सह CMD Bihar state power holding company limited Sanjeev Hans ने अवगत करवाया है। इस दौरान उन्होंने कहा है कि जल जीवन हरियाली अभियान के तहत राज्य में अगले 2 से 3 वर्षों में सरकारी भवनों पर 4600 करोड़ रुपए की लागत से रूफटॉप सोलर पैनल लगाकर 1000 मेगावाट सौर ऊर्जा उत्पादित करने का लक्ष्य रखा गया है। साथ ही 3000 करोड़ रुपए की लागत से मुख्यमंत्री ग्रामीण सोलर स्ट्रीट योजना के तहत आने वाले 2 सालों में 1 लाख सोलर स्ट्रीट लाइट लगाए जाने की बात सामने आई है। Bihari Pehchan में आज हम बात करेंगे Anugrah Narayan Singh के बारे में। ये Bihar के पहले उप मुख्यमंत्री और वित्त मंत्री रह चुके हैं। इनका जन्म Bihar में ही 18 जून वर्ष 1887 में हुआ था। इन्होंने महात्मा गांधी और राजेंद्र प्रसाद के साथ चंपारण सत्याग्रह के दौरान अपनी अहम भूमिका निभाई थी। आधुनिक Bihar के निर्माताओं में इनका नाम भी आता है, इसलिए लोग इन्हें Bihar विभूति के नाम से भी जानते हैं। इन्होंने अपना पूरा जीवन राष्ट्र और समाज को समर्पित कर दिया था। आज भी लोग इनके अतुलनीय कार्यों को याद करते हैं। Darbhanga AIIMS के लिए 1264 करोड़ की मिली राशि। Darbhanga AIIMS के लिए 1264 करोड़ की राशि स्वास्थ्य मंत्रालय को मिल गई है। राशि के आवंटन के बाद अब निर्माण प्रक्रिया को लेकर विभागीय कार्रवाई शुरू कर दी गई है। मालूम हो कि प्रधानमंत्री स्वास्थ्य सुरक्षा योजना के तहत Darbhanga AIIMS का निर्माण हो रहा है। अब निर्माण कार्य में तेजी आ चुकी है। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय के अधिकारियों की टीम 12 फरवरी को Bihar आएगी। केंद्रीय स्वास्थ्य सचिव इस टीम का नेतृत्व करेंगे।
नए AIIMS की डिजाइन की बात करें तो उसमें भूकंप रोधी पिलर और अंडरग्राउंड पार्किंग की बात सामने आ रही है। अब लोगों को जल्द ही निर्माण कार्य के शुरू होने का इंतजार है। मिथिला के लोग लंबे समय से Darbhanga AIIMS की मांग कर रहे थे। Bihar में हजारों प्रधानाध्यापकों की होगी बहाली। Bihar में शिक्षा विभाग ने 6000 से अधिक +2 स्कूलों में प्रधानाध्यापकों के रिक्त पदों पर भर्ती के लिए प्रस्ताव तैयार किया है। वहीं राज्य के प्रारंभिक स्कूलों में 40,000 प्रधान शिक्षकों की बहाली की जाएगी। विभाग ने रिक्त पदों पर भर्ती के लिए प्रस्ताव तैयार कर लिया है। जिला पदाधिकारियों को रोस्टर क्लियरेंस के लिए प्रस्ताव भी भेज दिया गया है। संभावना जताई जा रही है कि लोकसभा चुनाव के पहले इसकी घोषणा कर दी जाएगी। इसके पहले साल 2022 में बिहार लोक सेवा आयोग ने 6000 से अधिक प्रधानाध्यापकों के लिए नियुक्ति का विज्ञापन जारी किया था, लेकिन 421 पदों पर ही प्राचार्यों का चयन हो सका था। इसमें से 380 ने योगदान दिया था। रिक्त पड़े पदों पर अब जल्द बहाली होगी। Bihar के Ryan Mohammad बने under 13 open national chess champion. Patna के ज्ञान भवन में आयोजित नेशनल स्कूल चेस चैंपियनशिप का समापन हो गया है। इस प्रतियोगिता में Bihar के Ryan Mohammad under 13 open champion बने हैं। यहां देश भर से आए 1000 से ज्यादा खिलाड़ियों ने हिस्सा लिया था। 12 श्रेष्ठ खिलाड़ियों को थाईलैंड में एशियन स्कूल चैंपियनशिप 2024 में सरकारी खर्च पर खेलने का अवसर मिलेगा। आपको बता दें कि हर वर्ग के प्रथम 3 विजेताओं को ट्रॉफी मेडल के साथ क्रमशः 10,000, 7,000, 6,000 रुपए को नगद पुरस्कार भी दिया जाएगा। प्रथम 10 स्थान तक को नगद पुरस्कार दिया गया है। वहीं खेल विभाग के प्रधान सचिव डॉक्टर बी राजेंद्र ने विजेता खिलाड़ियों को ट्रॉफी और मेडल दिया है। भविष्य में चेस ग्रैंड मास्टर की बुनियाद रखते हुए पहली बार Bihar में चेस प्रतियोगिता का आयोजन हुआ था। लोकसभा चुनाव 2024 से पहले अमित शाह ने पूरे देश में सीएए लागू करने का किया ऐलान। केंद्रीय मंत्री अमित शाह ने ऐलान किया है कि साल 2024 के लोकसभा चुनाव से पहले पूरे देश में सीएए को लागू कर दिया जाएगा। इसे चुनाव से पहले अधिसूचित किया जाएगा। अमित शाह ने यह भी कहा है कि आगामी लोकसभा चुनाव में भाजपा 370 सीट और उनके नेतृत्व वाले राजग को 400 से अधिक सीट मिलेगी। इसके बाद केंद्र में लगातार तीसरी बार प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में सरकार का गठन होगा। भारत जोड़ो यात्रा को लेकर केंद्रीय मंत्री ने कहा है कि नेहरू व गांधी के वंशज को इस तरह की यात्रा करने का अधिकार नहीं है, क्योंकि ये पार्टी 1947 में देश के विभाजन के लिए जिम्मेदार थी। पहले कानून व्यवस्था का हवाला देकर राम मंदिर का निर्माण होने नहीं दिया गया था। Bihar में सरकार की खास व्यवस्था से सस्ता होगा पेट्रोल डीजल। Bihar में सरकार की खास व्यवस्था से पेट्रोल डीजल सस्ता हो सकता है। राज्य में 40 से अधिक exclusive ethanol mix petrol pump खोला जाएगा। यहां 20% मिक्स एथेनॉल वाला पेट्रोल मिल सकेगा। इसके बाद पर्यावरण संरक्षण भी संभव हो सकेगा। राज्य के ग्रामीण इलाकों में एथेनॉल मिक्स पेट्रोल की मांग है। मालूम हो कि एथेनॉल एक विशेष तरह का ईंधन होता है। इसके उपयोग से प्रदूषण में कमी आती है। इसका इस्तेमाल करके वाहन चलाना संभव हो पाता है। इसे ईंधन के स्थान पर विकल्प के तौर पर यूज किया जाता है और इसकी कीमत भी कम आती है।
बिहार पैटर्न में आज हम बात करेंगे थावे मंदिर के बारे में। यह मंदिर बिहार के गोपालगंज जिले में थावे नाम की जगह पर स्थित है। लोग इस मंदिर को थावे वाली मां के नाम से भी जानते हैं। पूरे भारत में 52 शक्तिपीठ है, थावे उन्हीं में से एक है। इस मंदिर के पास ही एक पुराना किला भी है, जिसका इतिहास आज तक स्पष्ट नहीं हो पाया है। ऐसा कहा जाता है कि मंदिर में सच्चे मन से मांगने वाली मनोकामनाएं भी पूरी होती हैं। मंदिर को लेकर और भी कई मान्यताएं प्रचलित है। यदि आप धार्मिक स्थानों पर घूमने का शौक रखते हैं तो यहाँ आ सकते हैं। कर्पूरी ठाकुर के गांव में 2 ट्रेनों को मिला ठहराव। कर्पूरी ग्राम रेलवे स्टेशन पर मिथिला एक्सप्रेस और बाघ एक्सप्रेस को 2 मिनट का ठहराव दिया गया है। हावड़ा रक्सौल मिथिला एक्सप्रेस और हावड़ा काठगोदाम बाघ एक्सप्रेस का इस स्टेशन पर स्टॉपेज होगा। मुख्य जनसंपर्क अधिकारी वीरेंद्र कुमार ने बताया है कि यात्रियों की सुविधा का ख्याल रखते हुए ये फैसला लिया गया है। सैकड़ों यात्रियों को इससे फायदा होगा। हावड़ा मिथिला एक्सप्रेस 2:32 पर कर्पूरी ग्राम स्टेशन पहुंचेगी और यहां से 2:34 पर आगे के लिए जाएगी। वहीं हावड़ा रक्सौल मिथिला एक्सप्रेस 3:31 पर कर्पूरी ग्राम स्टेशन पहुंचेगी। वह यहां से ये 3:33 पर आगे के लिए जाएगी। नवादा में लकी ड्रॉ का प्रलोभन देने वाले साइबर शातिर गिरफ्तार। बिहार के नवादा जिले के वारिसलीगंज थाना क्षेत्र के सिमरी डी और बेलधा गांव में पुलिस ने छापेमारी की है। इसके बाद यहां से 6 साइबर शातिरों की गिरफ्तारी हुई है। साथ ही इनके पास से कई Android mobile phone, SIM, keypad, customer data और आदि को बरामद किया गया है। इनके पास से मोबाइल डेटा रजिस्टर मिला है। इनके नाम, पता और मोबाइल नंबर अंकित था। इसके माध्यम से ये लोगों को लकी ड्रॉ का प्रलोभन दिया करते थे। यह फोन करके लोगों से कहते थे कि आपका नाम विजेता में शामिल हुआ है, आपने फ्लिपकार्ट या अमेजन से खरीदारी की थी। इस तरह से लोगों को ये अपना निशाना बनाते हैं। बिहार में आने वाले 2 दिनों में वज्रपात और मेघ गर्जन की संभावना। बिहार में पछुआ हवा के कारण तेज धूप के प्रभाव भी कम पड़ रहे हैं। दिन ढलते ही मौसम के तापमान में गिरावट देखने को मिल रही। हालांकि आने वाले कुछ दिनों में इस ठंड से राहत मिलने की संभावना जताई जा रही है। मौसम विभाग के मुताबिक आज का मौसम शुष्क रहने वाला है। हालांकि आने वाले 2 दिनों में राज्य के कुछ हिस्सों में मेघ गर्जन या वज्रपात होने की संभावना जताई गई है। आज प्रदेश का अधिकतम तापमान 24 से 26 डिग्री रहने वाला है। वहीं न्यूनतम तापमान 10 से 12 डिग्री रहने की संभावना जताई गई है। patna के 50 पार्कों में ओपन जिम का हो रहा निर्माण। patna के लोगों की फिटनेस को ध्यान में रखते हुए पार्कों में जिम का निर्माण किया जा रहा है। दरअसल जल्द ही patna के कई पार्कों में अब कई तरह की सुविधा मुहैया करवाई जाएगी। बताया जाता है कि पार्कों के 65% हिस्सों में हरियाली होगी, वहीं 35% जगह सेहत बनाने के लिए काफी अच्छी होगी। यहाँ कई सुविधा दी जाएगी। यहाँ के पार्कों का विकास किया जा रहा। मामूली शुल्क पर महिला और पुरुषों के लिए जिम की व्यवस्था की जाएगी। यहाँ लोग सुबह और शाम में इसका आनंद उठा सकेंगे। अब लोगों को अपने ही मोहल्ले से में पार्क की सुविधा दी जाएगी। जानकारी के अनुसार हर महीने 150 से 200 रुपए में लोगों को जिम की सुविधा मिल सकेगी।
जीतन राम मांझी की पार्टी ने फ्लोर टेस्ट से पहले किया व्हिप जारी। Bihar में फ्लोर टेस्ट से पहले सियासी हलचल तेज है। जीतन राम मांझी ने अपने विधायकों को व्हिप जारी किया है। संतोष सुमन ने अपने सभी विधायकों को 12 फरवरी को फ्लोर टेस्ट के दौरान सदन में रहने के लिए कहा है। मांझी की ओर से साफ तौर पर कहा गया है कि वह कुर्सी की लालच में किसी को भी धोखा नहीं दे सकते हैं। पार्टी मजबूती के साथ सरकार के साथ खड़ी है। पूर्व सीएम जीतन राम मांझी ने कहा कि हम गरीब हो सकते हैं लेकिन बेईमान नहीं हो सकते। देश के प्रधानमंत्री बहुत ही अच्छा काम कर रहे हैं। आना और जाना कोई मायने नहीं रखता। हमारी पार्टी का पीएम मोदी की तरफ पूरी तरीके से झुकाव है। मालूम हो कि हर दल अपने विधायकों को एकजुट करके रखने के लिए प्रयास कर रहे हैं। आरजेडी ने विधायक दल की बैठक बुलाई और 2 दिनों तक अपने विधायकों को patna में ही रहने के लिए कहा है। राजद सांसद मनोज झा ने जदयू के दावे पर किया पलटवार। राजद सांसद मनोज झा ने जदयू के दावे पर पलटवार किया है। दरअसल जदयू के प्रवक्ता नीरज कुमार ने कहा था कि Bihar में जो लोग दावा कर रहे हैं कि खेला होगा, यहाँ मेला लगेगा, ऐसा मेला लगेगा कि गठबंधन के घटक दल कांग्रेस के विधायकों को मंदिर मंदिर ले जाकर शपथ दिला रहे हैं कि वो पार्टी के साथ ही रहे। राजद के कई विधायक लापता हैं। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार का काम बोलता है। इस पर आरजेडी के सांसद मनोज झा ने कहा कि ये लोग आरजेडी को नहीं जानते हैं। जब हम निचले दौरे पर थे तब ये लोग सफल नहीं हो सके। 17 साल बनाम 17 महीने की लकीर से पीएम मोदी और अमित शाह चिंता में हैं। 12 फरवरी को हम सामान्य दिन की तरह ले रहे हैं। जदयू के भोज में नहीं पहुंचे कुछ विधायक। Bihar में 12 फरवरी को एनडीए की सरकार का फ्लोर टेस्ट है। इससे पहले Bihar सरकार के मंत्री श्रवण कुमार के आवास पर भोज का आयोजन किया गया। इसमें कुछ विधायक नहीं पहुंचे। वहीं जदयू के विधायक मनोज यादव ने कहा कि हम मजबूती के साथ Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के साथ खड़े हैं और हर पल हम बहुमत साबित करेंगे। जदयू विधायक ने कहा कि हमारे दल में सब कुछ ठीक ठाक है। इधर जदयू से नेता महेश्वरी हजारी ने कहा कि एनडीए गठबंधन के सारे विधायक एकजुट हैं। हम लोग नीतीश कुमार के साथ हैं। एनडीए में कोई परेशानी नहीं है। पूर्व मंत्री संजय झा ने कहा कि जदयू में कोई दिक्कत नहीं है और हम आसानी से बहुमत का आंकड़ा हासिल करेंगे। पूर्व मंत्री जमा खान ने कहा एनडीए के विधायक पूरे तौर पर एकजुट हैं। तेजस्वी यादव ने Bihar के इन दिग्गजों के लिए केंद्र सरकार से भारत रत्न की की मांग। जब से केंद्र सरकार द्वारा भारत के 5 दिग्गजों को भारत रत्न देने की घोषणा की गई है, तब से सियासत गरमाई नजर आ रही। अब इसी बीच तेजस्वी यादव ने भी अपने सोशल मीडिया एक्स के जरिए 6 लोगों को भारत रत्न देने की मांग कर दी है। इस सोशल मीडिया हैंडल पर उन्होंने कहा है कि भूतपूर्व प्रधानमंत्री स्वर्गीय चौधरी चरण सिंह, नरसिम्हा राव और डॉक्टर MS Swaminathan जी को भारत रत्न मिलना हर्ष का विषय है। हमारी मांग है कि वंचित वर्गों, बहुजनों और समाजवादी सरोकारों के पैरोकार डॉक्टर राम मनोहर लोहिया, श्री BP Mandal, Kanshi Ram, Shri Krishna Babu, VP Singh और दशरथ मांझी जी को भी भारत रत्न देने की घोषणा की जाए, ताकि हाशिए के समूह और व्यापक समाज में एक सकारात्मक संदेश जाए।
बीजेपी के विधायक Bodh Gaya से सीधे पहुंचेंगे विधानसभा। Bihar में 12 फरवरी को फ्लोर टेस्ट से पहले बीजेपी ने अपने विधायकों को गया बुलाया है। यहां भाजपा की 2 दिवसीय प्रशिक्षण शिविर का आयोजन किया गया है। इसमें शामिल होने के बाद सभी विधायक patna जाएंगे, फिर सोमवार को विधानसभा के बजट सत्र में शामिल होंगे। Bihar भाजपा के अध्यक्ष और उप मुख्यमंत्री सम्राट चौधरी ने किसी तरह के खेला होने की बात को खारिज कर दिया। साथ ही उन्होंने कहा कि एनडीए के सभी विधायक एकजुट हैं, यहाँ कोई खेला नहीं होगा। इधर पूर्व मंत्री मंगल पांडे ने कहा कि खेला तो आरजेडी का हो गया है और वो सत्ता से बाहर हो गए हैं। वो अपनी पार्टी को बचाने में लगे हुए हैं। उन्होंने गलत तरीके से सत्ता में आने की कोशिश की और वह सरकार से बाहर हो चुके हैं। MS Dhoni बोले, खिलाड़ियों का सम्मान हासिल करना नेतृत्व का हिस्सा। भारतीय क्रिकेट टीम के पूर्व कप्तान MS Dhoni ने कहा है कि खिलाड़ियों का सम्मान हासिल करना नेतृत्व का अहम हिस्सा है। निष्ठा का सम्मान से गहरा रिश्ता होता है। ड्रेसिंग रूम में सहयोगी खिलाड़ियों के सम्मान के बिना उनकी निष्ठा हासिल करना मुश्किल है। आप भले ही कुछ नहीं बोले, लेकिन आपका आचरण ही आपको सम्मान दिला सकता है। MS Dhoni ने कहा कि नेतृत्वकर्ता के रूप में सम्मान हासिल करना जरूरी है, क्योंकि आपके आचरण से ही आता है। कई बार लोग असुरक्षित हो जाते हैं। आप पहले व्यक्ति हो जो खुद पर विश्वास करते हो। कई कारणों से दर्ज है भारत के इतिहास में आज की तारीख। आज के दिन वर्ष 1613 में मुगल शासक जहांगीर ने ईस्ट इंडिया कंपनी को सूरत में कारखाना लगाने की अनुमति दी थी। आज के दिन वर्ष 1933 में महात्मा गांधी के हरिजन वीकली का प्रकाशन शुरू हुआ था। आज के दिन वर्ष 1959 में भारतीय क्रिकेटर वीनू मांकड़ ने अपना आखिरी टेस्ट मैच वेस्टइंडीज के खिलाफ दिल्ली में खेला था। आज के दिन वर्ष 1997 में भारतीय खगोलविद जयंत वी नार्लिकर 1996 के यूनेस्को के कलिंग पुरस्कार से सम्मानित हुए थे। आज के दिन वर्ष 2010 में भारत के परमाणु ऊर्जा आयोग के अध्यक्ष श्री कुमार बनर्जी और ब्रिटिश उच्चायुक्त रिचर्ड स्टाग ने भारत और ब्रिटेन सैन्य परमाणु करार संबंधी संयुक्त घोषणा पर हस्ताक्षर किए थे। आज के वायरल खबर में हम बात करेंगे तूफान को लेकर यूट्यूब चैनल के इस दावे के बारे में। सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर कई ऐसी खबरें हैं जिन्हें लेकर न जाने कितने दावे किए जाते हैं। अब इसी कड़ी में यूट्यूब चैनल टेक्निकल ब्लॉग के एक वीडियो में हमें देखने को मिला कि 27 जनवरी को आए एक तूफान में 50,000 लोगों ने अपनी जान गंवा दी। लेकिन जब हमने इस दावे की पड़ताल की तो हमने पाया कि यह खबर पूरी तरह से फर्जी है। पीआईबी ने भी इस खबर को शेयर किया था, जहां उसने अपने आधिकारिक सोशल मीडिया हैंडल पर इस दावे को फर्जी बताया है। साथ ही लोगों को हिदायत देते हुए कहा है कि ऐसे किसी भी वीडियो पर विश्वास ना करें और इसे शेयर करने से बचें। पीएफ पर ब्याज में हुई बढ़ोतरी। कर्मचारी भविष्य निधि संगठन ने वित्त वर्ष 2023 व 24 के लिए ब्याज के दर में बढ़ोतरी का ऐलान किया है। इसके बाद कर्मचारियों को पहले की तुलना में 0.10% का ब्याज मिलेगा। कर्मचारियों के लिए पीएफ अकाउंट पर 8.25% का ब्याज दिया जाएगा। पीटीआई के अनुसार सीबीटी ने ईपीएफ में ब्याज दर में इजाफे का फैसला लिया है। अब ईपीएफ जमा पर ब्याज दर को सहमति के लिए वित्त मंत्रालय भेजा जा रहा है।
मालूम हो कि ईपीएफओ प्राइवेट सेक्टर में काम करने वाले कर्मचारियों के पीएफ अकाउंट के अंतर्गत ब्याज दर की घोषणा करती है। करीब 7 करोड़ कर्मचारी इसका हिस्सा है। गूगल की खास सेटिंग से अश्लील कंटेंट को नजरअंदाज करना संभव। गूगल की खास सेटिंग की मदद से अश्लील कंटेंट को नजरअंदाज करना संभव है। यूजर्स को शर्मिंदा नहीं होना पड़े, इसके लिए गूगल की सेटिंग होती है। इसे क्रोम की सेटिंग में सेफ सर्च के नाम से खोजा जा सकता है। वेबसाइट www.google.com/safesearch पर इस सेटिंग को ऑन किया जा सकता है। अश्लील और हिंसा से संबंधित कंटेंट को इसके जरिए नजरअंदाज करना संभव है। साथ ही फिल्टर और ब्लर के साथ ये सेटिंग काम करता है। फिल्टर की मदद से अश्लील इमेज आदि को छांटा जा सकता है। वहीं ब्लर सेटिंग से ये इमेज धुंधली हो जाती है। एक्टर मिथुन चक्रवर्ती अस्पताल में हुए भर्ती। एक्टर मिथुन चक्रवर्ती को अस्पताल में भर्ती करवाया गया है। बताया जाता है कि सीने में दर्द की शिकायत के बाद ये अस्पताल में भर्ती हुए हैं। वहीं इनके हेल्थ अपडेट को लेकर उनके परिवार की तरफ से बयान सामने आया है। परिवार का कहना है कि रूटीन चेकअप के लिए अभिनेता को अस्पताल में एडमिट करवाया गया है। इधर उनके फैंस इनकी अच्छी तबीयत के लिए प्रार्थना कर रहे हैं। आपको बता दें कि एक्टर को कुछ दिनों पहले पद्म भूषण सम्मान देने की घोषणा की गई थी। इसको लेकर वह काफी खुश थे। उन्होंने अब तक करीब 350 फिल्मों में काम किया है। साल 1976 में उन्होंने मृणाल सेन मृदया से अपने करियर की शुरुआत की थी। एक्टर के ऊपर बंगाली भाषा में 5 किताबें लिखी गई हैं। जदयू के विधायक गोपाल मंडल का दावा, आरजेडी से फोन पर मिला ऑफर। Bihar में 12 फरवरी को एनडीए की सरकार का फ्लोर टेस्ट होने वाला है। इससे पहले जदयू के विधायक गोपाल मंडल ने बड़ा दावा किया है। उन्होंने कहा है कि आरजेडी की तरफ से उन्हें फोन पर ऑफर मिला है। गोपाल मंडल ने जानकारी दी है कि पूर्व डिप्टी सीएम तेजस्वी यादव ने मुझे फोन किया था और आरजेडी से लोकसभा चुनाव लड़ने का ऑफर दिया था, लेकिन मैंने उनके ऑफर को स्वीकार नहीं किया है। इधर जदयू की विधायक मीना कामत ने कहा है कि पाला बदलने को लेकर उन्हें लालच दिया गया, उनके रिश्तेदारों के जरिए उनसे संपर्क किया गया। गोपाल मंडल ने कहा है कि वो लोकसभा चुनाव लड़ेंगे, लेकिन जदयू के टिकट पर लड़ेंगे। उन्हें मंत्री बनने का कोई शौक नहीं है। जदयू विधायक ने यह भी कहा है कि वह समता पार्टी के फाउंडर मेंबर रहे हैं, उनके इधर उधर जाने का कोई सवाल नहीं है। वह Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के साथ खड़े हैं। एनडीए की सरकार बहुमत हासिल करेगी। वहीं फ्लोर टेस्ट से पहले जदयू की भोज में देरी से पहुंचने पर उन्होंने कहा कि जाम में फंसने के कारण उन्हें लेट हो गया। मेरी गाड़ी खराब हो गई थी, मेरा बेटा मेरी गाड़ी को लेकर चला गया था। हम प्रतिदिन आपसे 5 ऐसे जरूरी सवाल पूछेंगे और उसका जवाब बताएंगे जो कि बीपीएससी, Bihar पुलिस दरोगा समेत एसएससी जैसे अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं में काम आएंगे। सवाल इतिहास, बिहार स्पेशल, विज्ञान, current affairs और भूगोल से रहेंगे। पूछे गए 5 सवालों में आपने कितना सही उत्तर दिया है, यह हमें कमेंट करके जरूर बताएं। तो हमारा पहला सवाल है, राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने कहां में 4 दिवसीय सांस्कृतिक उत्सव विविधता का अमृत महोत्सव एक सांस्कृतिक उत्सव का उद्घाटन किया है? ऑप्शन ए है नई दिल्ली, ऑप्शन बी है मुंबई, ऑप्शन सी है मणिपुर, ऑप्शन डी है लखनऊ।
इसका सही उत्तर है नई दिल्ली। हाल ही में किस देश ने सैफ अंडर 19 महिला फुटबॉल चैंपियनशिप 2024 जीती है? ऑप्शन ए है श्रीलंका, ऑप्शन बी है भारत, ऑप्शन सी है जापान, ऑप्शन डी है चीन। इसका सही उत्तर है भारत। क्षेत्रफल के हिसाब से Bihar का भारत में कौन सा स्थान है? ऑप्शन ए है छठवां, ऑप्शन बी है 12वां, ऑप्शन सी है 8वां, ऑप्शन डी है 13वां। इसका सही उत्तर है 12वां। Bihar की दूसरी आधिकारिक भाषा क्या है? Option A Santhali, option B है उर्दू, ऑप्शन सी है मैथिली, ऑप्शन डी है भोजपुरी। इसका सही उत्तर है उर्दू। Bihar के पहले हरिजन मुख्यमंत्री कौन थे? ऑप्शन ए है भोला पवन शास्त्री, ऑप्शन बी है सरदार हरिहर सिंह, ऑप्शन सी है दरोगा प्रसाद राय, ऑप्शन डी है भागवत झा। इसका सही उत्तर है भोला पवन शास्त्री। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखकर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया उनके नाम है राजीव कुमार, गोनर शर्मा, दीपू चंद्रा, राजीव भट्ट, उमेश ऋषिदेव, सादुल्ला पालवी, परशुराम कुमार, पंकज कुमार दास, नौसाद रजा, मोहम्मद साकिर हुसैन, रानी कुमारी, संघर्ष कुमार, उजाला सिंह, विक्रम कुमार, अंशु कुमार, रवि कुमार राम, सुजीत पासवान, छोटू राजा, संजीव कुमार। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, ट्रैफिक नियमों को नहीं मानने पर क्या कभी आपका ई चालान कटा है? आप अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। Bihar के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहे Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं तो चैनल को लाइक करना और सब्सक्राइब करना। अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।